यदि आप भी उन छात्र छात्राओं के श्रेणी में आते हैं जो कि 30 जुलाई को 30 जुलाई को bihar polytechnic का एग्ज़ाम दिए थे और आप इस समय अपने एडमिशन को लेकर चिंतित होकर जो है आप अपने एडमिशन के लिए कोई भी नोटिस को लेकर चिंतित हैं, आप इसके लिए जो बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर, बहुत बड़ा अपडेट बोले वो अपडेट लेकर के हम इस वीडियो में आपके लिए मौजूद हुए हैं। दोस्तों आपको हम बतला दें कि आज की इस वीडियो में हम पॉलिटेक्निक वालों के लिए जो है एक अपडेट लेकर के आए हैं, क्योंकि बहुत काफ़ी समय से जो है काउंसलिंग का प्रक्रिया हो गया है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने जो है काउंसलिंग कर लिया है, लेकिन उनका जो अभी तक फर्स्ट राउंड सीट अलॉटमेंट जो ऑर्डर होता है वो अभी तक नहीं आया। फर्स्ट राउंड सीट रिजल्ट बोले, सीट अलॉटमेंट रिजल्ट बोले, सीट अलॉटमेंट ऑर्डर बोले, वो अभी तक नहीं आया है, जिसके कारण काफ़ी स्टूडेंट्स जो है परेशान है, चिंतित हैं। दोस्तों आपको हम बता दें कि इसके पीछे एक रीज़न है, उस रीज़न को आज वेबसाइट पर डाला गया है कि क्या रीज़न है जिसके कारण से जो है आप लोग का first round seat allotment order है जिसको कि जारी नहीं किया गया है। तो दोस्तों इस रीज़न को जानने के लिए और कब तक आप लोग का जो है first round seat allotment order आ जाएगा, इस पर भी आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो इस चर्चा में बने रहने के लिए आप वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहेंगे ताकि आपको सही इन्फॉर्मेशन हमारे वीडियो के थ्रू आपको मिल सके। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। शुरू करने से पहले आप हमारे वीडियो को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको बीसीईसी के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आएगा हम सबसे पहले आपको देने का प्रयास करेंगे। दोस्तों आपको हम बता दें कि बीते कुछ दिन पहले जो है एक अपडेट जो है वेबसाइट पर घूमती हुई आपको नजर आ रहा है। यहाँ पर जो एक वेबसाइट पर जो एक अपडेट यहाँ पर जो है ये निकल कर सामने आ रहा है। इस अपडेट में आपको हम बतला दें कि bihar polytechnic वालों के लिए इसमें एक कथन जो है कहा गया है, जिसमें कि चिंता जताई गई है कि कब तक आप लोग का जो है रिजल्ट जो है जारी किया जाएगा, इसी के बारे में इस अपडेट में यहाँ पर कहा जा रहा है। दोस्तों आपको हम बतला दें कि किसी टेक्निकल एरर के कारण, ठीक है, वेबसाइट पर किसी टेक्निकल एरर के कारण जो है आप लोग का जो अभी तक जो है फर्स्ट राउंड सीट अलॉटमेंट जो ऑर्डर होता है वो जारी नहीं किया गया है। फर्स्ट राउंड सीट अलॉटमेंट जो ऑर्डर है वो जारी नहीं किया गया है किसी टेक्निकल एरर के कारण। लेकिन दोस्तों आपको हम बता दें कि इसमें काफ़ी कोई भी सच्चाई हमको नहीं नजर आ रहा है, क्योंकि आपको हम बता दें कि ये जो अपडेट जो यहाँ पर जो वेबसाइट पर जो मूव कर रहा है ये लगभग थ्री डेज से ये अपडेट इसी तरीके से मूव कर रहा है, तो क्यों नहीं अभी तक आ रहा है। दोस्तों आपको हम बतला दें कि पॉलिटेक्निक वालों का और पैरामेडिकल वालों का जो एग्जाम जो हुआ था वो दोनों का एग्जाम सिर्फ एक दिन आगे पीछे हुआ था। तो अभी तक जो है इसका जो है काउंसलिंग हो गया है, इसका काउंसलिंग, इसका अभी तक काउंसलिंग के लिए भी कोई अपडेट नहीं आया है और इसका जो है फर्स्ट राउंड सीट अलॉटमेंट आने वाला है, इसका अभी तक काउंसलिंग भी नहीं हुआ। तो हो सकता है कि जब तक इसका काउंसलिंग नहीं होगा तब तक आप लोग का जो है, अ, first round seat allotment list नहीं दिया जाए। ये भी हो सकता है कि दोनों का साथ साथ कराने के पीछे वजह हो सकता है। तो आपको हम बता दें कि आपको वेट करना पड़ेगा, दो से तीन दिन आप लोग वेट करें। दो से तीन दिन के भीतर में जो है आप लोग का जरूर कोई ना कोई आधिकारिक नोटिस जो है सामने आएगा, जिसमें कि पॉलिटेक्निक वाले स्टूडेंट्स के लिए जो है कवर किया जाएगा कि आप लोग का कब से जो है एडमिशन का जो प्रक्रिया है वो शुरू किया जाएगा। ठीक है, यदि आपको नोटिफिकेशन आपको सही लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इस तरह का वीडियो हमारे चैनल पर हमेशा आपको देखने को मिलता रहे।